हमारे देश की प्रधान मंत्री श्री नेंदर मोदी जी मैं सब्सक्राओं गीता का जो ज्यान है उसी के साब से इस देश को आगे बढ़ाने का वर्सक प्रितर्ण कर रहे है हर महिने के बाद कोई ना कोई नई सोच नई योजना नया विशय उनके मस्तिश्क में आता है उसको लागू करने में प्रबंदन करके उसको आगे बढ़ाते रहते हैं याद है 2014 के जनौरी में हमारी सरकार अभी बनी बनी थी सबसे पहला भीयान को जो वनोंने हमको दिया कि हरियाना के अंदर एक बड़ी समस्या है वो है जेन्डर रेशो इसको ठीक करने के लिए भीयान चलाना चाहिए हमने स्विकार करके उसके उपर काम किया बेटी बचा बेटी बढ़ा और अस भीयान का लाब मिला जंता के अंदर जो एक समाजिक बुराई ही, समाजिक-समाजिक बुराई उसको दूर करने के लिए बहँत बड़ा भ्यान in एक सोच के साथ उनमने शुरू किया क्या कर नहीं शुरू किया सवच्छतार लान यह शुरू किया मेक इंडिया अपने सौधेशी को बढ़ाने के लिए, अपने देश की प्रगति, आर्थिक प्रगति, यहां का रोजगार, यहां के लोग की खुशाली यह बढ़ है, मेक इंडिया, डीजिटल इंडिया, आज के यूग के साथ अपने आपको मिलाने के लिए, क्योंकि घीता अभी, दुनिया में विज्ञान तो बहुत हो गया, लेकिन विज्ञान का सही उप्योग, ग्यान अधारित गीता पर चल करके किया जा सकता है, अगर गीता ग्यान पर चलेंगे तो यही विज्ञान, बिना गीता ग्यान के विद्वनसक से दो सकती है, लेकिन गीता ग्यान के म तो इस प्रकार से नहेंदर मोदी जी ने अभी उसके बाद कितने ही अभ्यान किसानों के लिए फसल भीमायोजना किसानों की आया डबल करना हर बेगर वेक्ति के सिर्फ परच्छत हो सबको 2022 तक घर देना यानि अगर गिने तो पचासमें से प्रोग्राम दे रखे हैं इन प्रोग्राम के उपर सरकाने काम कर रही हैं तो इस प्रकार से समाज को सुखी करने के लिए एक करम शील का अगर करम योगी का एक उदाहां देना हो तो नहेंदर मोदी जी एक करम योगी गीता ग्यान के उप कि हमारे शेक्षा मंत्री जैने जैसे बताया कि स्कूलों में पाठे क्रम के अंदर गीता के एक श्डोग ये जोड़े गए हैं अब ये तु ठीक है कि पूरी गीता तो शायद बढ़ना और पढ़ना संबभ नहीं है लेकिन जो मिद्यारतियों के लिए सार तक है उसके कुछ लोग पाठे क्रम में जोड़े हैं गीता के प्रचार प्रसार के लिए जैसा गीता जनती का कारेकम कुर्शेत्र में कर रहे हैं इसी प्रकार सब जिलों में ब्लोक लेवल तक भी कुछ प्रत्योगता है कुछ निबद लेखन कहीं कला कृति कहीं किसी प्रकार से कहीं किसी प भागत गीता की कथाएं तो अनंत हमारे समाज के हर वर्ग में साल वर्ष बर चलती रहती हैं तो हरियाना का बातावन कैसे गीता में हो इसके लिए सरगार तो काम करी रही है संस्थाएं भी जगता काम कर रही है बहुत कर रही है फिर भी अपेक्षा यह है कि इसको और कैसे आ कि इस प्रकार से अंतरदिश्टी हो तो उसमें हर्याणा से में प्रारभ मुण करेंगे कि हरियाणा में इस संदेश को लेकर कैसे आग benefits लोकлек हई losses लोग का जीवन शुदध कैसे हो विचार से चुदध हो औरहन संदेश का अच्छा जेए खान होगा और इस गीता ग्यान गीता की संतरास्टी जन्ती के करकम को हम सब लोगों नहीं यहां करके सफल बनाने में जो काम किया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आभाई